अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं उसामा मंसूर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल bijli wala bhai। आज की इस वीडियो का टॉपिक है six in one H D display meter, जिसके अंदर आप voltages, amperes, watts, frequency, units और पावर फैक्टर चेक कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, ये जो मीटर है ये हमारा जो आम डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स होता है उसके अंदर ये आराम से फिट आ जाता है। ये थोड़ी सी जगह लेता है, जस्ट दो टू पोल ब्रेकर्स की जो है ये जगह लेता है और उसके बाद उसी जगह पे ये डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स के अंदर आराम से फिट आ जाता है। इसके लिए आपको अपने डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स के अंदर कोई स्पेसिफिक कटिंग वगैरह जो है वो करने की ज़रूरत नहीं है। जस्ट आपको दो टू पोल ब्रेकर्स की जगह चाहिए होती है, उस जगह पर ये आराम से फिट आ जाता है। फ्रेंड, इसको HD इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये साइड एंगल से भी बहुत अच्छी, देखें आप, मैं चेक करवा रहा हूँ आपको, ये बहुत अच्छी जो है लुक वो प्रोवाइड कर रहा होता है और दूर से इसके डिजिट्स जो हैं वो वाज़ेह नज़र आ रहे होते हैं, इस वजह से इसको HD कहा जाता है। वीडियो मज़ीद आगे स्टार्ट करने से पहले मेरे नए आने वाले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लें, मेरी वीडियो को लाइक लाजमी कर लें ताकि मेरी हौसला अफजाई होती रहे और मैं मज़ीद इस तरह की वीडियोज़ आपके लिए लेके आता रहूँ। मैं जानता हूँ ये काम करने से आपको शैतान रोकेगा, पर फिर भी आप सब्सक्राइब कर दें और घंटी वाले बटन को भी प्रेस कर दीजिएगा। मीटर के एलिमेंट्स की बात कर लीजिए तो ये आपको छः चीज़ें जो है वो प्रोवाइड करता है। वोल्टेजेस, कितने वोल्टेजेस आ रहे हैं, कितने एम्पेयर का लोड चल रहा है, कितने watt का लोड चल रहा है, फ्रीक्वेंसी क्या आ रही है, कितने पावर फैक्टर है हमारा और कितने units जो हैं वो चल चुके हुए हैं। अगर आप चाहें तो महीने के बाद अपने units को रीसेट भी कर सकते हैं। यहाँ पर ये एक छोटा सा बटन है जिसको आप पिन की मदद से दबा के रखेंगे तीन सेकंड तक, तो यहाँ पर जो आने वाले units शो हो रहे होंगे वो रीसेट हो जाएंगे। इसको लगाना इंतहाई आसान है। आपने जस्ट यहाँ पर इसके साइड वाली साइड पर इस जगह पर जो ग्रीन पोर्ट है यहाँ पर 220 वोल्ट्स की सप्लाई दे देनी है और ये वाली जो हमारी सीटी है, करंट ट्रांसफार्मर है, इसको आपने लोड की एक तार को इसमें से गुजार देना है। आप इसको अपने एसी के साथ भी यूज़ कर सकते हैं, आप इसको चाहें तो अपने solar सिस्टम के साथ भी यूज़ कर सकते हैं ताकि आप देख सकें कि भाई कितनी वापडा जो है वो solar कंज्यूम कर रहा है और कितनी पावर जो है हमें solar से मिल रही है, जिसका मज़ीद अभी वीडियो के अंदर मैं आपको आगे चल के डेमो दूंगा। फ़िलहाल मैं इसके साथ एक लोड कनेक्ट करके आपको दिखाता हूँ कि ये किस तरह का जो हम लोगों को रीडिंग्स प्रोवाइड करता है। फ्रेंड्स, आप ये देख सकते हैं इस टाइम मैंने लोड जो है उसको साथ में एक बल्ब है इसको कनेक्ट किया है। ये एक वायर है, बल्ब की एक वायर है जिसके अंदर से मैंने सीटी को गुजार दिया है और यहाँ पर मैंने इसको ये सप्लाई ऑन कर देता हूँ अभी मैं, और आपको दिखाता हूँ इसके में हम क्या रीडिंग्स जो हैं वो मिलती हैं। तो ये बल्ब को मैं थोड़ा साइड पे करता हूँ ताकि बेटर वीडियो जो है वो आ सके। तो आप ये देख सकते हैं इस टाइम ये सत्रह watt का मेरा बल्ब है, दो सौ चौबीस volt आ रहे हैं, ज़ीरो इशारिया ज़ीरो पॉइंट वन थ्री एम्पेयर्स जो हैं वो करंट कर आ रहे हैं, forty nine point nine frequency आ रही है, इसका पावर फैक्टर ज़ीरो पॉइंट फाइव seven है और यूनिट सिस्टम ज़ीरो शो कर रहा है क्योंकि बल्ब का लोड जो है वो बहुत माइनर होता है। तो ये है। अब इसकी मैं आपको एक्यूरेसी जो है वो चेक करवाता हूँ कुछ डिफरेंट मीटर्स लगा के सेम लोड के साथ कि हम लोगों को क्या एक्यूरेसी जो है वो मिलती है।
फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि इसकी वोल्टेज एक्यूरेसी और एम्पेयर जो एक्यूरेसी हैं वो बहुत अच्छी हैं। अब ये देख सकते हैं इस टाइम यहाँ पर 229 volt शो कर रहा है, यहाँ पर 228.7 और यहाँ पर भी 228.7, वो 229 ही हो गए। अच्छा, मैंने इसके साथ एक नीचे बल्ब लोड लगाया हुआ है, जो कि थोड़ा सा साइड पर किया हुआ है ताकि वीडियो ठीक आ सके। तो आप देख सकते हैं कि वो 0.12 एम्पेयर करंट ले रहा है, यहाँ पर भी 0.12 एम्पेयर करंट ले रहा है और यहाँ पर भी 0.12 एम्पेयर करंट ले रहा है। अच्छा, सोलह इशारिया दो watt ये देखें वो लोड शो कर रहा है, यहाँ पर भी देख सकते हैं आप सोलह इशारिया दो और यहाँ पर भी 16.2 शो कर रहा है। पावर फैक्टर की बात की जाए तो ये देख सकते हैं आप कि यहाँ पर भी 0.56 पावर फैक्टर शो कर रहा है और यहाँ पर भी 0.56 पावर फैक्टर शो कर रहा है। और इसके अलावा फ्रीक्वेंसी आप देख सकते हैं यहाँ पर भी 50 हर्ट्ज़ है और ये HD के अंदर भी 50 हर्ट्ज़ जो है वो शो कर रहा है। तो एक्यूरेसी आप देख सकते हैं इसकी बहुत कमाल की एक्यूरेसी है। तो फ्रेंड्स, अभी आपने इसकी एक्यूरेसी देखी है, तीनों मीटर्स के साथ मैंने इसको कनेक्ट करके आपको दिखाया है कि इसकी एक्यूरेसी जो है वो बहुत आउट क्लास है। और अब चलते हैं हम एक जगह पर जहाँ पर इंस्टॉलेशन की है, हमने दो मीटर्स लगाए हैं अप एंड डाउन। ऊपर वाली साइड पर वापडा की जो वो सप्लाई है हमें वो शो कर रहा होता है और नीचे वाली साइड पर हमें मीटर जो है वो ये शो कर रहा होता है कि कितने एम्पेयर जो हैं वो solar से आ रहे हैं। और इससे हमें ये भी पता लग जाता है कि इन्वर्टर जो है वो सेल्फ कंजप्शन में कितने जो एम्पेयर्स हैं वो ले रहा है और कितने वाट्स जो हैं हमारे वो ज़ाया कर रहा है। तो मैं आपको अभी उसकी तरफ लेके चलता हूँ और आपको वीडियो में वो शो करवाता हूँ।
तो ये फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इस टाइम ये 60 ऊपर जो मीटर है ये वापडा के ऊपर लगा हुआ है और नीचे वाला जो है ये solar के ऊपर लगा हुआ है। और जो वापडा से इस टाइम इन्वर्टर जो है वो कंज्यूम कर रहा है वो 46 watt जो कि इसकी सेल्फ कंजप्शन है, जबकि नीचे जो लोड चल रहा है इस टाइम solar से आने वाला वो 1134 watt है। तो इसको आप देख सकते हैं, इसको रियल टाइम लोड शेयरिंग भी कहते हैं कि वो वापडा से जो है वो बहुत ही कम इस्तेमाल कर रहा है और जबकि solar की जो प्रोडक्शन है वो काफ़ी ज़्यादा है।
फ्रेंड्स, बात कर लीजिए कि ये मिलेगा कहाँ से, तो नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मेरी वेबसाइट का एड्रेस मौजूद है, मेरा व्हाट्सएप का नंबर भी मौजूद है। इसके अलावा स्क्रीन के ऊपर आपको मेरी वेबसाइट का एड्रेस भी शो हो रहा होगा और व्हाट्सएप का नंबर भी शो हो रहा होगा। आप चाहें तो वहाँ से मुझसे राब्ता करके अपना ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। बहुत सारे दोस्त जो हैं वो कमेंट में पूछ रहे होते हैं कि इसकी प्राइस क्या है या प्राइस बताया करो, तो प्राइसेस जो हैं वो अपडेट होती रहती हैं, जिसकी वजह से मैं आपको अपनी वीडियो के अंदर प्राइस नहीं दे रहा होता। इसीलिए मैं आपको कह रहा होता हूँ कि नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर वेबसाइट का एड्रेस जो है वो मौजूद है, आप उसमें मेरी वेबसाइट को विज़िट कीजिए, वहाँ पर जो भी प्राइस अपडेटेड प्राइस होगी वो वहाँ पर शो हो रही होगी। फ्रेंड्स, आज की वीडियो बस यहीं तक थी। वीडियो पसंद आने की सूरत में इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और किसी न किसी के साथ शेयर लाजमी कीजिएगा। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो के अंदर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।